दोस्तों, मेरा नाम पीहू है और मेरी शादी हो चुकी है। मैं दिखने में खूबसूरत और बेहद आकर्षक लगती हूँ। मेरी ससुराल में मेरे ससुर जी, मेरे देवर और मेरे पति ही थे। मेरी सास बहुत साल पहले ही गुजर गई थी। मेरे पति शहर के काम करते थे और हमारा घर गांव में था। जब भी मेरे पति अपने काम से कुछ दिनों के लिए शहर जाते, तब मैं अपने ससुर और देवर के साथ घर पर अकेली होती थी। कुछ दिनों तक तो सब कुछ ठीक रहा। फिर एक दिन मेरे ससुर को पीठ में बहुत तेज दर्द हो रहा था, इसलिए मैं उनके कहने पर उनकी पीठ की मालिश करने लगी। मैंने देखा मेरा देवर छुपकर मुझे देख रहा था। अचानक मुझे चक्कर आने लगे। इसके बाद मेरे ससुर जी ने मुझे अपने बेड पर सुलाया और फिर मेरे ससुर और देवर ने मिलकर दोनों तरफ से बारी बारी शादी के बाद में जिस घर में ब्याह कर आई थी, वहां पर एक भी औरत नहीं थी। मेरे पति का नाम रोहन था और वो एक बड़ी कंपनी में काम करते थे। शादी की पहली रात भी मैं उनके साथ नहीं गुजार सकी, क्योंकि रोहन को अपने काम पर जाना पड़ा। मेरे दिल के सारे अरमान आंसुओं में बह गए। जब मैं सुबह उठी तो मेरे पैरों तले जमीन ही निकल गई, क्योंकि मेरे ससुर मेरे कमरे के बाथरूम से बाहर आते दिखे। लेकिन फिर मैंने सोचा, हो सकता है उनके बाथरूम में पानी नहीं आ रहा होगा, इसलिए वो इस बाथरूम में आ गए होंगे। लेकिन अब तो उनका रोज का काम हो गया था। वो अक्सर मेरे कमरे के बाहर बने बाथरूम में ही नहाते। मैंने इस बारे में अपने पति को भी बताया, लेकिन उन्होंने कहा कि यह तो तुम्हारे लिए अच्छा ही है, इससे तुम्हें पापा के बाथरूम में उनके कपड़े धोने नहीं जाना पड़ेगा। इसके बाद मैंने उन्हें कुछ नहीं कहा। शादी के कुछ दिनों बाद मुझे बहुत बेचैनी होने लगी थी और मुझे अपने पति की बहुत याद आने लगी थी, इसलिए आज मैंने फटाफट घर का सारा काम निपटाया और फिर अपने पति को फोन किया, क्योंकि मेरे पति को अपने काम पर गए हुए एक महीने से ज्यादा का समय हो गया था। मैंने अपने पति से कहा, अगर तुम्हें काम ही करना है तो फिर आपने मुझसे शादी ही क्यों कि मुझे अकेली इस घर में और कब तक रहना पड़ेगा। इस पर मेरे पति बोले कि पीहू, बस कुछ और महीने की बात है। मेरी नौकरी को ज्वाइन किए हुए अभी कुछ ही महीने हुए हैं और काम का प्रेशर भी बढ़ गया है। इस कारण मुझे ऑफिस में रहकर ही अपना काम करना पड़ता है। लेकिन जब मुझे अपने काम का पूरा एक्सपीरियंस हो जाएगा, इसके बाद मैं रोजाना अपने घर से ही काम पर जाया करूंगा। शादी के बाद मैंने एक रात भी अपने पति के साथ नहीं बिताई थी, लेकिन उनके काम ही वजह से मैंने अपने मन को जैसे तैसे करके बहलाती रही। मेरे घर में दो मर्द रहते थे, इसलिए मुझे घर का काम करने के बाद पूरा दिन अपने कमरे में ही रहकर गुजरना पड़ता था। मेरे देवर का नाम सूरज था। उसका स्वभाव एक मासूम बच्चे के जैसा था। अब धीरे धीरे मेरी सूरज से बात होने लगी। जब भी मुझे कुछ चाहिए होता था तो मैं उसी से कह देती थी, क्योंकि मेरे ससुर बहुत ही अलग टाइप के इंसान थे। उन्हें बात बात पर गुस्सा आ जाता था, इसीलिए मुझे अपने ससुर के सामने जाने से भी डर लगता था।
आज शाम को जब मेरे ससुर घर आए तो मैं उन्हें देखकर अपनी हंसी नहीं रोक पाई, क्योंकि उनके पूरे कपड़े कीचड़ से भरे हुए थे। घर पर मेरा देवर नहीं था, इसलिए उन्होंने मुझे आवाज लगाई। मैं तुरंत बाहर गई। तभी मेरे ससुर ने मुझसे नली से उन पर पानी डालने को कहा। उस समय मुझे बहुत शर्म आ रही थी, क्योंकि मेरे ससुर ने मेरे सामने ही अपना कुर्ता उतार दिया। अब वो सिर्फ एक छोटी सी पेंट में थे, लेकिन अभी घर पर कोई नहीं था, इसलिए मैं अपना मुंह दूसरी तरफ करके उनके शरीर पर पानी डाल रही थी और मेरे ससुर जी खुद को साफ कर रहे थे। मेरे ससुर जी बिल्कुल भी शर्मीले नहीं थे और अभी भी उनके शरीर में बहुत जान थी। वो अकेले खेत पर काम करते थे। मेरे ससुर जी के पास बीस एकड़ जमीन थी, जिसके चलते उनके पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, लेकिन वो अपने बेटों को एक भी रुपया नहीं देते थे। उनका कहना था कि उन्होंने उन्हें बड़ा करके अपनी जिम्मेदारी को निभा दिया, अब वो अपनी ज़रूरतों को खुद से पूरा करे। ससुर जी अपने कमाए हुए पैसों को अपने ऊपर ही खर्च करते थे और वो अक्सर जब भी शहर जाते, सारे पैसों को अपने साथ लेकर जाते और बैंक में जमा करा देते थे। शायद उन्हें किसी पर विश्वास नहीं था। उनका बर्ताव मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। ससुर जी के ऊपर पानी डालते समय मैं पूरी भीग चुकी थी, इसलिए मैं कमरे में गई और अपनी साड़ी बदल रही थी। तभी मैंने देखा मेरे कमरे की खिड़की से मुझे कोई देख रहा है। इसके बाद मैंने झटपट अपनी साड़ी पहनी और खिड़की के पास जाकर देखा तो वहां पर कोई नहीं था, लेकिन जब मैंने बाहर आकर देखा तो कमरे के बाहर गीले पैरों के निशान बने हुए थे। मैं समझ गई कि ससुर जी मुझे खिड़की से झांक रहे थे, क्योंकि आजकल ससुर जी की नज़र हर वक्त मुझ पर ही बनी रहती है। जब भी मैं किचन में होती तो वो किचन के बाहर बैठकर मेरी ओर देखते रहते थे। मुझे उनका इस तरह से देखना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, इसलिए मैं जल्दी जल्दी खाना बनाकर अपने ससुर और देवर जी के टेबल पर रख देती थी और फिर अपने कमरे में चली जाती, क्योंकि अब मुझे ससुर जी पर थोड़ा शक होने लगा था। लेकिन मैं सिर्फ शक के आधार पर अपने पति से उनकी शिकायत नहीं कर सकती थी, इसलिए मैं उनसे कुछ नहीं कहती थी। अगले दिन सुबह जब मैं अपने ससुर जी को नाश्ता देने उनके कमरे में गई तो उन्होंने अचानक मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझे अपने पास बिठा लिया। मेरा पूरा शरीर कांप उठा। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मेरे ससुर मुझे क्या कहने वाले थे। इसके बाद वो मुस्कुराते हुए कहने लगे, बहू तुम मुझे दादा कब बनाओगी? मुझे जल्द से जल्द एक पोता चाहिए। तभी मैंने उन्हें कहा, पापा आप जानते हैं कि शादी की पहली रात ही आपका बेटा अपने काम से शहर चला गया और तब से अभी तक वो एक बार भी घर पर नहीं आए, और आप ऐसे में मुझसे बच्चे की उम्मीद कैसे कर सकते हैं। इस पर मेरे ससुर कहने लगे कि बहू मैं जानता हूँ कि तुम्हारी शादी के बाद से ही रोहन को अपने काम पर जाना पड़ा, लेकिन कुछ दिनों पहले ही मेरी उससे बात हुई थी कि वो जल्दी ही घर आने वाला है और इस बार वो पूरा एक महीना रुक कर जाएगा। इसलिए मैं अपने आप को रोक नहीं पाया और जल्दबाजी मैंने तुमसे पूछ लिया। अगर तुम्हें बुरा लगा हो तो मुझे माफ कर देगा। मैंने कहा, पापा कोई बात नहीं, मैं समझ सकती हूँ। थोड़ी देर कुछ और बात करने के बाद मैं किचन में खाना बनाने लगी। कुछ देर बाद मेरा देवर घर आया और खाना मांगने लगा। मैंने उसे खाना दिया और फिर घर के सारे काम निपटाकर अपने कमरे में आ गई और अपने बेड पर लेटकर सोचने लगी कि आज मेरे ससुर ने जब मेरा हाथ पकड़ा था तब उनकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। मैं उनके इस तरह के व्यवहार से पूरी तरह से डर गई थी। ससुर जी की हरकतें मुझे विचलित कर देती। जब वो किसी काम को लेकर मेरे करीब आते तब मेरे जज्बात मचलने लगते थे और मैं जैसे तैसे करके अपने मन को बहलाया करती थी। कभी कभी कमरे में बैठकर घंटों टीवी में रोमांटिक फिल्में देखकर अपना मूड बना लेती और अकेले ही खुद से अपना मनोरंजन करती। और कभी कभी मैं छत पर जाकर मोबाइल में गाना सुनती रहती थी। मुझे अपने पति की बहुत याद आती, लेकिन मैं कुछ कर भी नहीं सकती थी, इसलिए जैसे तैसे करके एक एक दिन मुश्किल से काट रही थी। जब शाम हुई तब मैं अपने पति से वीडियो कॉलिंग पर बात कर रही थी और उन्हें अपनी सुंदरता दिखाकर उन्हें जल्दी घर आने के लिए उन्हें मना रही थी। तभी मुझे मेरे कमरे के बाहर कुछ आहट सुनाई दी। तभी मैंने देखा कि कोई मेरे कमरे की खिड़की के शीशे से मुझे देख रहा था। जब मैं फ़ोन रखकर कमरे से बाहर निकल कर आई तो मैंने देखा मेरे ससुर जी कमरे के बाहर टहल रहे थे। और जब मैंने इतनी रात को टहलने का कारण पूछा तो वो कहने लगे, बहू मेरे पैरों में दर्द हो रहा है, क्या तुम थोड़ी देर मेरे पैरों की मालिश कर दोगी? मैं चाहकर भी उन्हें इसके लिए मना नहीं कर पाई, लेकिन मुझे रात में उनके कमरे में जाने से थोड़ा डर भी लग रहा था। लेकिन मैं ससुर जी को किसी बात के लिए मना नहीं कर सकती थी। इसलिए जब मैं उनके कमरे में गई तो वह आज भी उस दिन की तरह ही मेरे सामने बिना शर्ट के बैठे हुए थे। जैसे ही मैं उनके कमरे में गई, मैं शर्म से अपनी नजरें नहीं उठा पा रही थी, क्योंकि वो मेरे सामने अपनी पैठ घुटनों तक नीचे कर लिए और फिर मुझे एक तेल की बोतल देकर मुझसे अपने पैरों की मालिश करने को बोले। इसके बाद मैं उनके पैरों पर तेल से मालिश करने लगी। कुछ देर बाद जब मैं उठकर जाने लगी, मैंने देखा ससुर जी मुझे एकटक देखे ही जा रहे थे। उनके मन में जो कुछ भी चल रहा था उनके चेहरे से साफ झलक रहा था। मैं उनकी मनोदशा समझ चुकी थी, इसलिए मैं उनके कमरे से जाने लगी। इसके बाद उन्होंने जो किया वो मैं कभी सपने में भी नहीं सोच सकती थी। उन्होंने मुझे हिलने तक का मौका नहीं दिया। मेरे जज्बात मेरे काबू में नहीं रहे और फिर वही हुआ जिसका मुझे अंदेशा था। इसके बाद मैं भी ससुर जी का साथ देने लगी। आखिरकार मैं भी तो एक औरत थी और मुझे भी अपनी जिंदगी को जीने का हक है।
मेरे पति ने मेरी ज़रूरतों को दरकिनार कर दिया और अपने काम में व्यस्त रहे। मैं अब और अपने पति के घर आने का इंतज़ार नहीं कर सकती थी। जो हुआ सही हुआ। जब मेरे पति को मेरी परवाह नहीं तो फिर मैं क्यों उसकी याद में तड़पती रहूंगी। मैंने भी जिंदगी को फिर से जीने का फैसला कर लिया। अब मेरे ससुर ही मेरे पति की जगह ले चुके थे और मैं भी खुश हूँ।